Lakhimpur Kheri मामले का मुख्य आरोपी केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी का बेटा Ashish Mishra मोनू अब जेल जाने वाला है। उसकी जमानत के खिलाफ दायर याचिका पर कल Supreme Court फैसला देने वाला है। इससे पहले इस मामले में सुनवाई के दौरान Supreme Court ने यूपी सरकार पर सख्त टिप्पणी की थी, जिससे संकेत मिल रहे हैं कि Ashish Mishra की जमानत रद्द हो सकती है। Ashish Mishra को एक बार फिर से जेल भेजने की तैयारी है। निगाहें Supreme Court पर हैं। कल सोमवार को Supreme Court की कार्रवाई शुरू होगी और सुबह ही Supreme Court Ashish Mishra की किस्मत का फैसला सुना देगा। सुबह साढ़े दस बजे Ashish Mishra की जमानत पर फैसला आ जाएगा। Allahabad High Court ने 10 फरवरी को Ashish Mishra को जमानत दे दी थी, लेकिन पीड़ित पक्ष की ओर से इसे Supreme Court में चुनौती दी गई है। एसटीएफ ने Lakhimpur Kheri में किसानों पर गाड़ी चढ़ाने की घटना में Ashish Mishra को मुख्य आरोपी माना है। इस घटना में चार किसानों की जान चली गई, लेकिन Ashish Mishra को आसानी से जमानत मिल गई। कोर्ट ने सुनवाई के दौरान सरकार और एसटीएफ पर सवाल उठाते हुए कहा था कि उसकी ओर से जमानत को चुनौती क्यों नहीं दी गई। पीड़ित पक्ष के वकील की दलील थी कि हाई कोर्ट ने एसआईटी की रिपोर्ट के साथ साथ चार्जशीट को नजरअंदाज कर दिया। आरोपी बाहर घूम रहा है, उससे गवाहों को मुश्किल हो रही है। हाल ही में मामले के गवाहों को धमकाने की खबरें भी सामने आई हैं। दूसरी ओर आशीष के वकीलों का दावा है कि जिस जगह घटना घटी, आशीष मौके पर मौजूद नहीं था। राजनीतिक कारणों से उसे फंसाया जा रहा है। सुनवाई के दौरान Supreme Court ने भी हाई कोर्ट के 10 फरवरी के आदेश पर आपत्ति जताई थी। Supreme Court Ashish Mishra की किस्मत का कल फैसला करेगा। तो दूसरी ओर Lakhimpur Kheri मामले का आरोपी Ashish Mishra बेफिक्र दिखाई दे रहा है। अदालत कल फैसला देने वाली है, लेकिन वो अपने घर पर ही अदालत लगाकर फैसले सुना रहा है। लोग आ रहे हैं और आशीष विवादों को सुलझा रहा है। उसके फोटो सोशल मीडिया पर डाल रहा है, जिससे साफ होता है कि आरोपी की क्षेत्र में जबरदस्त हनक है। वो बाहर रहेगा तो गवाहों की मुश्किलें बढ़ सकती है। कई गवाह इसे लेकर शिकायत भी कर चुके हैं। db live ki report.